नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका। इस वीडियो में हम आस्तीन की सूट की स्लिप बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं किस तरीके से आप डिज़ाइन में एक नई डिज़ाइन के साथ स्लिप बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको तुरपाई के लिए इसको मोड़ लेना है, जितना भी आप मोड़ना चाहें। तो ये हमारी बन गई स्लिप। अब हम क्या करेंगे, अब हम बुकरम का अपनी डिज़ाइन कट करेंगे। तो ऊपर एक निशान लगा लेते हैं ऐसे ही। उसके बाद यहाँ पर जो पान बनाएंगे वो ढाई इंच का, और इसकी जो चौड़ाई है वो भी ढाई इंच रहेगी। उसको डबल में करेंगे तो सवा इंच। इस तरीके से आपको एक शेप दे देना है अच्छे से। ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, उसके आगे जो है एक थोड़ी सी और डिज़ाइन बनाएंगे सवा इंच की लाइनिंग में, और इसको दो सूत में गैप दे देंगे और उसके बाद इसको कट कर देते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताएंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से ये बनेगी। तो जब आप cutting करें तो एक अच्छे से प्रॉपर शेप में आपको देना है। बिल्कुल ही ये देखिए कट हो गया। उसके बाद हम इसको निकाल लेते हैं आधा इंच का मार्जिन के साथ। तो ये हमारी कुछ इस तरीके की डिज़ाइन आई है। अब हम क्या करेंगे, अब इसको हम कपड़े पे जड़ लेते हैं सिंपल सा। उसके बाद इसका कपड़ा जो है इसको कट करके और जो है पलट लेते हैं। पलट के आपको मोड़ लेना है इसको। उसके बाद एक फालतू का एक्स्ट्रा जो मार्जिन है कपड़े का उसको छांट देना है।
तो ये कंप्लीट हो गया। अब हम आस्तीन पे रखते हैं। तो इस तरीके से कुछ रखना है, ऊपर ऊपर आपको छोड़ देना है, पैर का मार्जिन जाएगा। उसके बाद आपको लगभग एक इंच ऊपर छोड़ देना है और उसके बाद इसको लगा देना है जहाँ पर भी आपको अच्छा लगे, जहाँ पर लगाना हो आपको। बीचों बीच सेंटर में प्रॉपर आपको लगाना है इसको और अच्छे से गुलाई दे के सिलाई लगाना है ताकि डिज़ाइन हमारी निकले जब तो एकदम बेहतरीन तरीके से। तो ये हमने सिलाई लगा दी है। अब हम क्या करेंगे, इसको कट कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा आपको मार्जिन रखने की ज़रूरत नहीं, इसको बस कट कर देना है। उसके बाद हम इसके कट लगाएंगे ताकि ये डिज़ाइन बैठ जाए। तो हल्के हल्के से सिलाई ना कटे, बस उतने कट आपको लगाना है, पूरे डिज़ाइन में आपको लगा लेना है। उसके बाद हम इसको पलट देंगे। पलटने के बाद आप नाखून लगा लें, चाहे तो प्रेस से भी बैठा सकते हैं। तो ये देखिए अपने आप ही ये बैठ गई, कुछ इस तरीके से आई है। अब हमको क्या करना है, अब दूसरा काम हम करेंगे। अब इसमें बनाएंगे एक रेड कलर की पट्टी, जैसी भी सलवार हो उस टाइप की पट्टी आपको बना लेनी है। सलवार का कपड़ा यहाँ पर लगेगा। तो डेढ़ पैर की हमने ये पट्टी लग, बना ली, दो सूत की, तो वो हमारी लाइनिंग ही है डिज़ाइन, तो उसमें दब जाना चाहिए, उतनी आपकी चौड़ी पट्टी बनाना है। उसके बाद हम इसको पलट लेंगे।
तो ये हमारी एक पैपिन बन गई। आप इसको लुप्पी भी बोल सकते हैं। उसके बाद जो है इसको इस तरीके से लगा देना है। सबसे पहले इधर का हिस्सा ही हम लगाएंगे और इसको दबाते हुए यहाँ पर चले जाना है। अगर आपको इसके ऊपर सिलाई नहीं देना है तो जो दबाएं तो तुरपाई से आप इसको दबा सकते हैं अंदर से, तो ऊपर सिलाई नहीं आएगी और तुरपाई कर देना है। तो मैं यहाँ पर लपकी सिलाई से इसको दबा रहा हूँ, तो आप चाहें तो लपकी सिलाई से भी दबा सकते हैं, तो लपकी सिलाई ऊपर दिखेगी आपकी। तो ये हमारी डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब इसमें हम लगाएंगे, टाँकेंगे मोती। तो मोती टाँकने के बाद इसका एक अलग ही लुक आएगा। तो इस तरीके से देखिए कुछ ये आई है इसका लुक। तो दोनों तरफ ये बनाएंगे तो बहुत ही देखने में खूबसूरत ये डिज़ाइन होती है दोस्तों। तो ये वीडियो दोस्तों अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही डिज़ाइन वीडियो पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पे ज़रूर क्लिक कर लें। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।